नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटीब चैनल पर आज हम बात करेंगे किस प्रकार आप घी का सेवन करके भी रोगों से बस सकते हैं आयरुवेद में गी को स्वाद बढ़ाने वाला और उर्जा प्रदान करने वाला माना गया है इसलिए भारत्य गी को सग्यों सवन भोजन का अभी निस्सा मानते रहे हैं घी के वज़े रसाइन ही नहीं यह आखो की जियोती को भी बढ़ाता है ठंटम इसके से उनको विशेश लाबधाई माना गया है इसके अपने गुरू के कारणी मक्षन के जगह हम इसका उपयोग कर सकते हैं जबकि मक्षन में लॉंग चैन फैटी असीड ज़्यादा होते हैं जो नुक्सान दाइक होते हैं घी में के वल कैलोरी यह नहीं होती इसमें विटामिन A, विटामिन D और कैल्शियम, फासफ़ोर्स, मिनरल्स, पोटेशियम जैसे कई पोशिक तत्तव भी होते हैं तो यह ज गी बनाते समय गी के तीन लेयर बन जाते हैं पहला लेयर पानी सी उकत होता है जिससे बाहर निकाल दे जाता है इसके बाद दूद के ठोस भाग को निकाला जाता है जो अपने पीछे एक सुनहरी सैचुरेटेड चरवी को छोड़ जाता है जिसमें कंजगेटिट लाइनोल अच्छी उत्तकों को लूब्रिगेट करने वे वजन कम होने में से रोकने में मददगार गरों में जाना जाता है यह एक साच्छाई की गी एंटियोक्षडट गुनों से भरपूर होता है इस तरह में प्रदर रोक कि समस्याज में गाएं का गी रामबान की तरह काम करता है गाएं का गी, काला चना वे पीसी चिन्नी पीनों की समान महत्तरा में मिलाकर लड़ूग बनाकर खाली पेट सेवन करें इस से प्रदर रोकिस में रहात मिलेगी संभोक के बाद कमजोरी या ठकान महसुस हो तो एक गिलास गुनगे न दूद में गाएं का गी मिलाकर पी लेने से ठकान वे कमजोरी बहुत जल्दी दूर हो जाती है सर्दियों में दिन भर में एक बार दूद में गी डाल कर पीने से सहत बन जाती है द्वाओं के कारण श्रीर में गर्मी होने पर या मूँ के छाले होने पर भी आरामबान की तरह काम करता है खांसी ज़्यादा परशान कर रही हो तो छाती पर गाए का घी मसले जलती रात मिलेगी जोडों का दर्द हो ये तवचा का रूखापन पंचकरन शोधन आईरुएद में हर जगह घी का उप्योग निश्चित है हम जानते हैं कि हमारा श्रीर अजिकतर पानी में घुलन शिल हानिकार के पदारतों को बाहर निकालता है लेकिन घी चर्वी में घुलन शिल हानिकार साइनों को हमारे अहार नल से बाहर निकालता है घी को पिचाना असान होता है साथ ही इसका श्रीर में एल्कलाइन फार्म में होने वाला परिवर्तन बहुत ज़्यादा एसिडिक खान पान के कार्ण होने वाले पेट की सूजन को भी कम करता है एक चमच गाएं के गी में एक चुथाई चमच काली मिर्च मिलाकर सुबह खाली पेट वह रात को सोते समय खाएं इसके बाद एक ग्रास गरम दूद पीएं आखों की हर तरह किस मस्या दूर हो जाएगी तो दूस्तों ये थे गाएं का गी का सामन करने के फायदे आगे भी हम आपके लिए ऐसे स्वास्तेवर्दिक जान करने लेकर आते रहेंगे इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ मने के बेल आइकोन को जरूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सब से पहले आपको मिल सके आप अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते गले वीडियो में एक नोई टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार